नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे कि हमें नींद क्यों नहीं आती है। आखिर क्या बात है कि आपको नींद नहीं आती। तो चलिए शुरू करते हैं। सुबह उठकर आप फ्रेश डील नहीं करते, छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आ जाता है, तो यह लक्षण स्लीप सिंड्रोम के हैं। एक रिसर्च के मुताबिक लगभग पाँच प्रतिशत से अधिक लोग इस स्लीप सिंड्रोम से पीड़ित हैं। जानते हैं कि नींद न आने की वजह क्या हो सकती है। रात में आपकी बार-बार नींद टूटती है, कितनी ही देर बिस्तर पर लेट लें, सपनों की दुनिया में खोने का चांस नहीं मिलता, और अगर नींद आ भी जाए तो यह गहरी नहीं होती। अगर इस तरह के आसार हैं तो आपको स्लीप सिंड्रोम की प्रॉब्लम है। एक सर्वे के मुताबिक भारत में 90% लोग नींद न आने की बीमारी से ग्रसित हैं और लगभग 60% लोगों के रूटीन पर नींद पूरी न होने का सीधा इफेक्ट पड़ता है। डॉक्टर कहते हैं कि नींद दो तरह की होती है, गहरी नींद यानी non rapid eye movement sleep और कच्ची नींद जिसे सपनों वाली नींद भी कहते हैं। अगर non rapid eye movement sleep पाँच घंटे की भी आ जाए तो बॉडी रिलैक्स हो जाती है, लेकिन कच्ची नींद भले ही आठ घंटे की हो वह बॉडी को रिलैक्स नहीं करती। रिसर्च से ये भी पता चला है कि नींद न आने की वजह होती है टेंशन और डिप्रेशन। इसके अलावा लाइफस्टाइल और बॉडी पेन भी नींद न आने की वजह बनता है। एक सर्वे में ये भी आया है कि अवेयरनेस न होने से लोग इसे मामूली चीज़ समझते हैं और डॉक्टर से कंसल्ट नहीं करते, यानी नींद न आने की स्थिति को कोई समस्या मानते ही नहीं है। दरअसल सही तरीके से नींद न आना कई बीमारियों की वजह बन सकता है। लोग सोने का समय फिक्स नहीं रखते, कभी 10 बजे तो कभी 11 बजे, जब मन किया सो गए। इसके अलावा रात को प्रॉपर नींद न आने की एक वजह यह भी है कि दिन में लंबे समय तक सोना। यह तय है कि अगर आप दिन में एक घंटे सो जाएं तो रात को प्रॉपर नींद कतई नहीं आने वाली। अगर दिन में सोना ही है तो 15 से 20 मिनट काफ़ी होते हैं। सोते समय टीवी देखना अवॉइड करें, क्योंकि टीवी पर चल रहे प्रोग्राम्स का काफ़ी असर आपकी नींद पर पड़ता है। टीवी पर कोई मनपसंद प्रोग्राम आ रहा है तो सोना ही भूल गए, इससे बचें। बजाय इसके अगर आप सोने से पहले 15 से 20 मिनट किताबें पढ़ने की आदत डालें तो आपको अच्छी नींद आएगी। एक शोध के मुताबिक सोने जाने से पहले टीवी पर कोई हॉरर प्रोग्राम या सैड सीन यानी दुखी करने वाला जो सीन होता है, उससे भी आपकी नींद उड़ जाती है। दिन भर की थकान के बाद हर व्यक्ति की यही इच्छा होती है कि उसे अच्छी और भरपूर नींद आए, लेकिन तब काफ़ी तकलीफदेह स्थिति होती है, यानी बहुत मुश्किल समय होता है जब सोने की सारी कोशिशें बेकार होती नजर आती है। डॉक्टर्स का कहना है कि रात में 7 से 8 घंटे की नींद अच्छे स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी है। ऐसे में ठीक से नींद न आना वाकई एक गंभीर समस्या है। अनिद्रा को यानी नींद न आने की स्थिति को हल्के में नहीं लेना चाहिए। इससे कई तरह की बीमारियां हो सकती हैं। नींद की कमी से एकाग्रता में कमी, कई तरह के परेशानियां, पेट की गड़बड़ी, आंखों के नीचे काले घेरे, उल्टी, चिड़चिड़ापन आदि समस्या हो सकती है। इसलिए आप अच्छी और सुकून की नींद से समझौता बिल्कुल ना करें, क्योंकि भरपूर नींद हमारे शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी है। आइए जानते हैं कि ऐसे कौन से कारण हैं जिसमें नींद में खलल पड़ता है। चिंता और मानसिक अवसाद। चिकित्सक मानते हैं कि चिंता और डिप्रेशन नींद न आने की एक बड़ी वजह है। डिप्रेशन और नकारात्मक सोच के कारण भी नींद नहीं आती। मानसिक और भावनात्मक असुरक्षा भी अनिद्रा की एक बड़ी वजह है। समय पर सोने और जागने की आदत डालें। चिंता और अवसाद को अपने आसपास फटकने न दें। अच्छे दोस्त बनाएं, अकेलेपन से दूर रहें। रात को ये टेंशन लेकर न सोएं कि अभी ये काम करना तो बाकी रह गया। शरीर में किसी भी प्रकार की तकलीफ और दर्द आपकी अच्छी नींद में बाधक तत्व है। अपने आराम के लिए भी वक्त निकालें। सोते समय सिर के नीचे छोटा तकिया रखें। एक तकिया अपने घुटनों के नीचे और दूसरा अपने घुटनों और जांघों के बीच में रखें। शरीर का वजन शरीर के निचले हिस्से की ओर आ जाएगा और आप आराम से सो सकेंगे। बहुत ज़्यादा चाय कॉफ़ी पीना, कैफीन को नींद का दुश्मन समझा जाता है। बहुत ज़्यादा मात्रा में और कई बार कॉफ़ी पीने से भी नींद कम आती है। चाय कॉफ़ी की मात्रा को सीमित करें और दिन भर में 2-3 बार से ज़्यादा इसका सेवन न करें। आपको सोने में दिक्कत न हो, इसके लिए ज़रूरी है कि आप दिन में 2 बजे के बाद कॉफ़ी न पिएं। इसमें मौजूद कैफीन का असर आपके शरीर से ख़त्म होने में 6 घंटे लग जाते हैं। सोते समय घर में ज़्यादा रोशनी होना, ट्यूबलाइट जलना आदि अच्छी नींद में बाधक तत्व हैं। सोने से 1 घंटे पहले कमरे की लाइट हल्की कर लें। सोते समय अच्छी और सकारात्मक बातें सोचें।
शराब और सिगरेट पीने वालों में अक्सर अनिद्रा यानी नींद न आने की समस्या पाई जाती है। अत्यधिक नशा करने और नशा न मिलने की वजह से भी नींद नहीं आती है। अल्कोहल से आपके सोने का रूटीन डिस्टर्ब हो जाता है। अगर रात के पहले पहर में नींद आ भी जाए तो दूसरे पहर में नींद में खलल पड़ती है। नतीजा उदासीनता और चिड़चिड़ापन व्यक्ति महसूस करता है। शराब और सिगरेट की लत न पालें। रात में सोने से पहले दूध पिएं, जिससे अच्छी नींद आएगी। उम्मीद कि ये वीडियो आपको अच्छी नींद लाने में भरपूर सहायक होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।